इस वीडियो में एक ड्रग का मैं रिव्यू कर रहा हूँ, इसका नाम है इंटोजेन। इंजेक्शंस हैं। जेंटामाइसिन एक एंटीबायोटिक होती है, वो इस मेडिसिन के खिलाफ एक एक्टिव कंपाउंड है जेंटामाइसिन। और ये इंजेक्शंस मैंने कहा कि ये इंट्रामस्कुलर भी होते हैं और इंट्रावीनस भी होते हैं। मतलब ये हुआ, ये मसल्स में भी लगा सकते हो, ब्लड वेसल में भी लगा सकते हो, और ये 80 मिलीग्राम में भी आते हैं। इसके अलावा इसकी लो डोज अगर मार्केट में देखी जाए तो 10 मिलीग्राम में भी है और 40 मिलीग्राम में भी है। और जैसे मैंने कहा एंटीबायोटिक्स हैं तो मतलब कि ये आपको इन्फेक्शन से बचाते हैं, या अगर आपको इन्फेक्शन हो गया है तो ये फिर आपको उस इन्फेक्शन को ट्रीट करते हैं। सबसे पहले तो कोई भी इन्फेक्शन हो गया बैक्टीरियल, तो आपके बॉडी के हिसाब से कि जितना आपका वज़न है उसके हिसाब से 3 से 5 मिलीग्राम पर केजी इंजेक्शन लगता है, चाहे मसल्स में लग जाए या वेन्स में लग जाए, और ये एक दिन में तकरीबन 2 से 3 बार डिवाइड हो जाता है। इसके अलावा जो लोग सर्जरी करवाते हैं तो सर्जरी कराने से पहले उनको इंजेक्शन लगा लिया जाता है कि बाद में उनको इन्फेक्शन ना फैले। या इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस, हार्ट के अंदर कभी-कभी इन्फेक्शंस हो जाते हैं तो उस टाइम उसकी ट्रीटमेंट के लिए भी 3 मिलीग्राम पर केजी के हिसाब से ये लग जाता है, तकरीबन दिन में डिवाइड करके 2 से 3 बार, और ये 4 से 6 हफ्तों तक ही लगता रहता है। और साथ में कुछ और एंटीबायोटिक्स भी ऐड हो जाती हैं जैसे वैनकोमाइसिन वगैरह। इसके अलावा एक फेफड़ों की बीमारी है सिस्टिक फाइब्रोसिस, उसमें भी ये इंजेक्शन इस्तेमाल होते हैं। थोड़ी हाई डोज है, 7.5 से 10.5 मिलीग्राम पर केजी के हिसाब से लगती है सिस्टिक फाइब्रोसिस में। और पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ होती है, ये नाफ से नीचे इन्फ्लेमेशन हो जाती है, पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज़, उसमें भी 2 मिलीग्राम पर केजी आईवी या इंट्रामस्कुलर लग जाती है। लेकिन कुछ ज़रूरी बातें याद रखिएगा, एक तो न्यूरोटॉक्सिसिटी करती है, यानी कि जो दिमाग की शरियाने हैं उसमें ये टॉक्सिसिटी फैला सकती है, उसको थोड़ा डैमेज कर सकती है। कान के अंदर टॉक्सिसिटी फैला सकती है, बहरापन आ सकता है, इसलिए बच्चों में तो इस्तेमाल करते भी नहीं है। ज़्यादा बड़े बुजुर्गों में भी देखा जाता है कि उनका किडनी सही काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, नेफ्रोटॉक्सिक भी इसका एक पोटेंशियल है, नेफ्रोटॉक्सिसिटी भी फैला सकती है। इसके अलावा इसके कुछ और एडवर्स इफेक्ट्स भी हैं, जैसे कि कभी-कभी अगर ये टॉक्सिसिटी फैला दे तो चलने फिरने में भी थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, गेट वगैरह थोड़ा चेंज हो जाता है। तो ये आपके पास दरअसल ड्रग थी जेंटामाइसिन, जो कि एक एंटीबायोटिक है, इंटोजेन के नाम से आती है, प्रेस्क्राइब होती है इंडिया में अक्सर, लेकिन जाहिर सी बात है आप अस्पताल में ही कोई है आपको इंजेक्शन लगेगा, घर बैठ के ये इंजेक्शन नहीं लगते। इसके अलावा एक और बात बताना चाहूँगा कि प्रेगनेंसी में कभी भी कोई भी मेडिसिन खुद से इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए, अपने गायनाकोलॉजिस्ट से मशवरा करना चाहिए। कोई भी मेडिसिन हो गायनाकोलॉजिस्ट के मशवरे के मुताबिक ही यूज़ करते हैं। हमसे कोई सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछिए। छोटी सी गुजारिश आपसे कि चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया।